Good morning M M third sem students. आज हम लोग PhotoSHOP में देखने वाले हैं SMUDGE TOOL। ठीक है, SMUDGE TOOL क्या होता है, तो पहले मैं आपको प्रैक्टिकली इसको करके दिखा देता हूँ कि ये होता कैसे है। ठीक है, यूज़ कैसे करते हैं इसको। तो हम PHOTOSHOP ओपन करते हैं और इसमें मान लेते हैं, उम, कोई सा भी इमेज ले लेते हैं हम, आ, ये वाला। ठीक है, तो SMUDGE TOOL सबसे पहले तो देख लेते हैं इसके बारे में, प्रैक्टिकल करके इसको अच्छे से। ठीक है, अब ये ब्रश का साइज इतना बड़ा है, तो देखो SMUDGE TOOL होता कहाँ पर है। सबसे पहले तो ये टूल बॉक्स है, टूल बॉक्स का ये लेफ्ट कॉलम है और राइट कॉलम है। ठीक है, तो लेफ्ट कॉलम में आप देखेंगे यहाँ पर blur tool, blur, blur tool का जो फ्लाई आउट ऑप्शन मेनू है उसमें से थर्ड क्रम का जो टूल है दैट इज SMUDGE TOOL। ठीक है, अब इसको यूज़ कैसे करते हैं। SMUDGE TOOL मैंने लिया, देखो जैसे कि इसका बाल जो है, है ना, बाहर निकला हुआ, तो मैं क्या करूँगा, इसको अंदर दबाना चाहता हूँ, तो यहाँ आप लेफ्ट क्लिक करेंगे और अंदर की ओर आप प्रेस करेंगे। यहाँ वाइट में लेफ्ट क्लिक करेंगे, अंदर की ओर प्रेस करेंगे। ठीक है, तो और भी सेटिंग करना है, वाइट में ऐसे लेफ्ट क्लिक किए कि यही आप खींचेंगे ऐसे, तो इस तरीके से आप सेट भी कर सकते हो। आपको नहीं बाल को लंबा करना है तो बाल में आप जाएंगे, लेफ्ट क्लिक करेंगे, ऐसे आप बाहर की ओर ऐसे निकाल भी सकते हैं, ये इस तरीके से। ठीक है, तो ये या तो देखो तो होता क्या है, ये जैसे कि मैं बाहर का कलर क्या है वाइट, तो वो वाइट, वाइट कलर को पिक करता है और अंदर की ओर ऐसे प्रेस करता है। ठीक है, यदि मैं यहाँ ब्राउन पे आ, क्लिक करके मैं ऐसे प्रेस करता हूँ तो वो कलर को ब्लेंड करता है, मिक्स करता है। तो देखो मैंने अभी वाइट कलर को, वाइट कलर को पिक किया, वो पिक्ड है, उसको ब्लेंड करता है, मिक्स करता है ये ब्राउन के साथ में। और अभी मैंने, मैंने किसको पिक किया है, ब्राउन को पिक किया है और मैं उसको वाइट के साथ में ब्लेंड कर रहा हूँ, मिक्स कर रहा हूँ। तो ये इस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं। किसी का उभरा हुआ हिस्सा है, है ना, ज़्यादा निकला हुआ पोर्शन है, उसको आप ऐसे अंदर आप उसको प्रेस करके उसको सेट कर सकते हो। ठीक है, इस तरीके से। ठीक, वाइट पे रखिए, आप ऐसे प्रेस करते जाइए। तो ये तो था आपका आ, ये SMUDGE TOOL। ठीक है, जो कुछ भी नहीं, एक कलर, कलर सैंपल को उठाता है और उसको पिक करके वो स्मग करता है, अंदर की ओर प्रेस करता है इस तरीके से। ठीक है, तो इसका ऑप्शन समझ लेते हैं, है ना। ब्रश, यहाँ से हम लोग डिफरेंट डायमीटर के ब्रश हम सेलेक्ट कर सकते हैं।
इस तरीके से। और ये ब्रश की साइज़ है ना, ये तो इसके ये ये SMUDGE TOOL के ये टूल प्रॉपर्टी बार है या टूल ऑप्शन बार है, ब्रश प्रॉपर्टी, मोड प्रॉपर्टी, वही कई प्रकार के ब्लेंडिंग ऑप्शंस होते हैं यहाँ पर। स्ट्रेंथ आप इसको चाहे तो 12% कर सकते हैं, 12% करेंगे तो वो कम, आप देख सकते हैं, है ना, वो कम इंटेंसिटी के साथ में इसको स्मज करेगा। और 100% करेंगे तो बिल्कुल वो बहुत ही अच्छी तरीके से वो ब्लेंड करेगा, है ना, बिल्कुल स्मूथ और हाई इंटेंसिटी के साथ में। यूज़ ऑल लेयर का कंसेप्ट बता ही दिया हूँ। अगर इसमें मल्टीपल लेयर्स होते तो वो उसमें भी अप्लाई करता, ये काम करता। और फिंगर प्रिंटिंग का क्या काम होता है, जैसे फिंगर पेंटिंग, ठीक है, ये ऑप्शन यदि चेक्ड है तो ये क्या करेगा, फोरग्राउंड में जो कलर है उसको उठा करके इसके साथ में से ब्लेंड करेगा, ठीक है। मतलब यदि बॉर्डर सेट करना है, उस तरीके का काम यदि आपको करना है तो आप ये फिंगर पेंटिंग का ऑप्शन यूज़ कर सकते हो। यह फोरग्राउंड के कलर को ये सामने जो भी कलर आएगा उसके साथ में ब्लेंड करेगा, मिक्स करेगा, ठीक। तो ये है, ये तो था SMUDGE TOOL, इसकी थ्योरी देख लेते हैं हम लोग। तो आइए शुरू करते हैं SMUDGE TOOL। प्रैक्टिकल हमने समझा, थ्योरी देख लेते हैं। This is the third and last tool in the fly out option menu of the blur tool. यह ब्लर टूल का जो फ्लाई आउट ऑप्शन मेनू आता है उसका थर्ड लास्ट टूल होता है। It is somewhat like the blur tool. यह कुछ कुछ तरीके से ब्लर टूल की भांति कार्य करता है। As it is also use for smoothing the image, है ना, इसकी सहायता से हम इमेज को क्या कर सकते हैं, स्मूदिंग भी करते हैं, इस, इसलिए इसको बोलते हैं हम लोग ब्लर टूल की तरह यह कार्य करता है। This tool acts as a bit like warping effect in liquify option. जैसे हम किसी लिक्विड को दूसरे लिक्विड में मिला रहे हैं उस तरीके से ये वर्क करता है। It pushes pixel around the canvas as if it is like wet paint, है ना। यह क्या करता है, कलर को पुश करता है, जैसे कि गीला कलर है उसको हम दो, है ना, दो गीले गीले पेंट्स को ले लिए हैं और आपस में हम मिक्स कर रहे हैं दोनों को, ये कुछ इस तरीके का इफेक्ट क्रिएट करता है। And hence, and hence the name SMUDGE TOOL. The SMUDGE TOOL is a very useful if you want to create an artistic digital, digital painted look of your image. यह टूल जो है ना आपके फ़ोटो को एक डिजिटल पेंटेड लुक देने के लिए यूज़ में आता है।
In smudge tool you select the layer you want to paint, है ना, किसी भी लेयर को हम सेलेक्ट कर सकते हैं, उसमें वो इसको यूज़ कर सकते हैं। When you begin painting it smudges all the pixels together. जब हम इस टूल को यूज़ करते हुए हम पेंट करते हैं तो सारे पिक्सल्स को लेते हुए ब्लेंड करता है, मिक्स करता है कलर को। You can reduce the strength of your smudge to get more controlled effect. तो एक स्ट्रेंथ प्रॉपर्टी हमने देखा, उसको हम सेट करके अपने स्मजिंग की जो इंटेंसिटी है, जो उसका क्वांटिटी है, उसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। You can also work a bit more non destructively by clicking on sample और लेयर्स। ठीक है, तो सारे लेयर पे हमें यदि काम नहीं करना है तो उसको हम क्लिक कर सकते हैं, या तो उसमें सारे लेयर पे वर्क करना है तो उसको क्लिक करके हम बड़े सावधानी से वर्क कर सकते हैं। By taking a new layer you can smudge over it without tampering the original image. यदि हम नया लेयर ले करके उसमें काम करते हैं तो ओरिजिनल इमेज में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। इसीलिए मेरी सलाह है कि आप नए लेयर पे काम करें। If you choose a foreground colour, for example red, है ना, फिंगर प्रिंटिंग ऑप्शन देख रहे हैं, तो मैंने बताया था जैसे कि फिंगर प्रिंट, फिंगर प्रिंटिंग ऑप्शन को यदि चेक कर देते हैं, यदि ऑन कर देते हैं तो क्या होता है, वहाँ यदि रेड है तो वो रेड कलर को ले करके वो ब्लेंड करेगा, मिक्स करेगा। If you choose a foreground color, uh, for example red, and we begin painting with that, it will add a slight hue of reddish color when you start smudging. तो भाई ये आ, क्या बोलते हैं, रेड कलर को लेते हुए वो क्या करेगा, स्मज करेगा, मिक्स करेगा, ब्लेंड करेगा। There is different kind of modes in this tool like darken, lighten, multiply and so on. Normal is usually set as default and the other mode, modes such as lighten means pixel with brighter colors will be smudged. मतलब बोलने का मीनिंग ये है, ये जो है ना, कई हमारे पास ब्लेंडिंग मोड्स हैं, बट बाय डिफ़ॉल्ट कौन सा रहता है, नॉर्मल रहता है। ठीक है, तो इस प्रॉपर्टी के बारे में एक्सप्लेन किया जा रहा है आपको थ्योरी में। और आप देख सकते हैं ये कहाँ पर होता है, टूल बॉक्स में, है ना, ये आपका ब्लर टूल का फ्लाई आउट ऑप्शन मेनू है, और यहाँ पर ये तीसरे नंबर का जो टूल है यह SMUDGE TOOL है। तो आज के लेक्चर में हमने समझा SMUDGE TOOL कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है, और यह क्या करता है, है ना। हमने जाना कि भाई यह दो कलर्स को आपस में मिक्स करता है, ब्लेंड करता है। और हम आप इसके, है ना, इस टूल के आप ये देख लीजिए, इस आ, इसके सिंबल को ये देख लीजिए, है ना, प्रेस कर रहे हैं किसी, है ना, उस भांति से, तो ये करता क्या है, एक कलर को उठा करके दूसरे कलर की ओर ब्लेंड करता है, उसे मिक्स करता है। So thank you very much. बड़े अच्छे से इस लेक्चर को समझिए, सुनिए, और कोई भी डाउट है तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। Thank you very much.